दोस्तो आज वो कोमिक्सम पढ़ेंगे उसका नाम है अंगारा तिब्बत में ये अंगारा एक कोमिक्स है वो पढ़ते हैं इसको चेकते हैं कैसी हैं अंगारा तिब्बत में डॉक्टर कुनाल चिकित्सा विग्यान के बहुत बड़े वैग्यानिक हैं उन्होंने चैवी बिन जानुरो का ओपरेशन करके अंगारा का निर्मान किया लोम्री का दिमार गिद की आखे खाती का जिगत शिंका दिल और गेंड़े इखाल गोरी लेके शरीर पर बिठाकर वै जानुरो का मशिया अंगारा बना जटायू जैसे विश्याल का इपक्सी अंगारा का वह हवाई बान है और वेल रानी है समुंद्री बान इन तुनों डॉक्टर कुनाल अंगारा दीख पर हैं चार्ली और चिदी ने आपका अपरण करके दूसरा अंगारा बनवा दिया था मगर आपकी चतुराई से मेरी जीत हो ही गई लिए उन दोनों को अब कभी आजाद मत होने देना का पानी बरे अंद्रे तयक आखाने में दोनों को कैड़ कर दिया मैंने अंगारा मैं तुमसे पहले संपर करने वाला था, मैं तुम एक अभियान पर तिपत बेजना चाता हूँ, अगर यहां के अलाद ठीक हो तो, आप अंगारा जिपके अलाद की चिंद फिकर नहीं करें, अब इसे अंतराश्टी माननेता प्राप्त है, जादनोरों के विकास के बहुत से देश हमें आर्थिक मदद भी करने को तियार है, लेकिन आप मुझे तिपत क्यों बेजना चाते हैं, एक बहुत मठ में रहने वाले लामा मेरे मित्तर हैं, वे कुछ अजी प्रेशानियों से गिरे वे हैं, कैसी प्रेशानी, दरसल यह प्राचिन मठ अरावत प्रोता रोण इतना दुर गम और कठीन है कि इस पर आज तक कोई निचर पाया, अरावत सद्यों से रहसमें पाड़ बना हुआ है, आली में इस पाड़ पर एक ही मानव यती देखा गया है, जो लामाओ के मठ पर भी एक दो बार हमला बोल चुका है, सबसे खतरना को रहसम मामला है, आप मुझे बताइए मुझे करना क्या है, मेरा लक्से क्या है, तुमारा लक्से होगा यती को जीवित पकड़ कर भारत की सिमा में पहुंचाना, और मैं जानता हूँ भी दुनिया में अगर कोई इस काम को कर सकता है, तो वेकेवल तुम हो, सिरफ तुम, ध्यान चीन ने भी यती को पकड़ने के लिए शेना का जाल बिछाना शुरूब कर दिया है, वे भी उसे पकड़ कर अपने मुझे में ले जाना चाते हैं, तुम्हें उनका इरादा सफलनी होने देना है, चीन की पोजे मठ को भी ठाली करवाना चाती है, ताकि वे आर्मी की चोकी बने, तुम्हें मठ को भी चीनी चेना चे बचाना है, आप चिंता ने करें, आपके मित्तर हमेशा आप पर ना नाज ही करेंगे, तो भी त्यारी कर लो और जटाईू को लेकर कुछ कर जाओ, मैं तुम्हें पूरा नक्षा बता दूँगा, और लामा तक भी संदेश पहु कोतों के लिए एक सब विशेश संदेश लेकर आया हूँ, तुम्हें तो उमारे सब से विशेश दूदो जो दूर दूर तक भर्मन करके हमें खबरे सुनाते हो, चलो अंदर, गुरु लामा कोतों के सामने, बोलो क्या संदेश है, एक गुरु लामा कोतों, डाक्टर कुना का संदेश है कि शिगरी उनका कमंडो अंगारा या ने वाला है अंगारा ओ फिर तो इस्वर ने हमारी प्रात्ना सुन ली मठ के शिक्षा प्राप्त करने वाले संत्पुरुसों अंगारा का जोद स्वागत जोरदार डंग से होना चाहिए दूसरे दिन वा देखो अंगारा अपने विशालगाई पक्षी जटाईू के साथ आ रहा है मठ से थोड़ी दूरी पर बनी चीनी फोजी चोकी से भी अंगारा को देखा गया मठ में वे कोन उतर रहा है कैसा पक्षी है आदमी को लटका के उड़ रहा है इसको भी अपने मीजियम में ले जाएंगे खबर कर्नल गोंचू तक पहुँच गई मैं कर्नल गोंचू हूँ तुम सब चीन आर्मी जवानों को गम देता हूँ वे उड़ने वाला पक्षी और आदमी हमको मांगता वे कोई इंदुस्तानी चासूश हो सकता है खबर है कि वे तोसा मठ में उतरा है पकट के लाओ उसको चीनी फोजी टुपड़ी चल पड़ी दर्रा ने तांग पर हम पड़ाओ डालेंगे दर्रा ने तांग पर एक चेक पोस्ट था यहां से आगे का रास्ता पैदल है चलो मठ में अंगारा का स्वागत हो रहा था हम सबाब का स्वागत करते हैं मानंगारा और इस आकास पुतर जटायू का भी तभी मठ के सुरक्षया दस्ते से खबर आई गुरू को तो चीनी सेना की टुकडी मठ की तरफ आ रही है ज़रूर कुछ गड़बड है मित्रांगारा आप जटायू के साथ उपर पाड़ी गुफा में चले जाएं वे हमारी गुपत गुफा है नहीं मैं चितने नहीं आया में एक इंडियन जासुस आया है एक पक्सी जैसे पैरा सुट से उतरा है वे हमारा मित्र अंगारा है जासुस नहीं मैं जो भी है उसको हमारे हवाले करो ठीक है मैं अपने आपको तुमारे हवाले करता हूं क्या आप इन्हें नहीं जानते नहीं गुरू लामा मैं इन्हें जानता हूं बस ये ही मुझे नहीं जानते हैं अंगारा को पकड़ कर चिनी से ना की ठुपड़ी अपनी छावनी में ले गई अंगारा को करने गोंचु के सामने फेश किया गया बताओ तुम कौन हो और पक्सी की सकल वाले पैरा सूट से क्यों उत्रे मैं एक आत्मा हूं जि गोलिया बर्साओ नहीं तो मैं इन कोड़े वालों पर बर्स पड़ूंगा गोली तो हम तब मारेंगे जब यह पता लग जाए कि तुम कोन हो तो फिर मुझे मेरा अथि बल दिखाना ही होगा और फडाक तोड़ दिये अंगारा ने उस चीनी सेनी के हाथ से कोड़ा चीन ल से बांदो इसे और इसकी आँखे गरम सलाकों से निकार डालो आओ तो मेरे नजदीक ओ ठाक ओ मैं गोली मात हूं हैंड सब यहीं तो मैं क्या रहा हूं मारा गोली ग्यंडे की खाल वाले अंगारा के सेरी में गोली तो गुशी नहीं पाती अरे गोचु मैंने पहले ही का थ यानि बूत हूं बूत यकिन नियोतों देख मेरे आथ में तुमारे जैसे धियार आस्मान से टकेंगे एक पाड़ी में चिपा जटाईू सब देख रहा था अंगारा का इसारफ पाते उसने अंगारा का मशीन गन अंगारा की तरफ फैका अब मेरा निशाना भी देखो गो हम भूत पगड़ा यहां उसें सब को मार डाला उस पर गोली असर नहीं करती है भूत भागो भूत चावनियों में बगदर मच गई बुलाओ अपनी दूसरी टुकडी को दूसरी टुकडी परन यहाई इस पर बंबारी करो मार डालो इसे कोई नहीं आया कोई नहीं आया करनल को चूप तेरे कारजवान तो बाग कर जंगलों में चले गए तुझे तो मैं बागने का भी मौका नहीं दूँगा नहीं नहीं मुझे माप कर दो रहम करो मुझे पर तो सुन आज के बाद कोई चिनी शेने की मठ कारूप नहीं करेगा कोई नहीं जायेगा कोई यति को पकड़ने की कोशिस में उस्तरफ नहीं जायेगा और अगर कोई उस्तरफ आया तो याद रखना मैं इस चाहनी को परबात कर डालूँगा कि यह जिन्दा नहीं सोडूँग मंजूर अगले इपल कमॉन जटायू है वह पर इतना विशालपक्षी है वाकई बड़ा खतरनाक भूत था कि मुझे हेड़कॉर्टर को सूसना देनी होगी कि यह भूत आ गया है इन चीनियों का कुछ ब्रोशा नहीं जटायू मुझे मठ में उतारकर तुम बुल बंद पाड़ी पर जा बैठो और वहां से चीनियों पर नज़र रखो लामा गुरू में उन चीनियों को दुरुस्त करके आ गया हूँ अब वे कभी इस तरफ नहीं आएंगे यह अंगरा जैसे हमने सुना था वैसा ही आपको पाया अब आप मुझे यती के बारे में बताईए यू तो हमने पहले भी बहुत सुना था कि अरावत पाड़ी की गाटी में यती रहता है उसके पैरों के चीनियों तो देखे थे देखे थे मगर उसे किसी ने देखा नहीं था उस तरफ गाटी में पेशमार अन्वोत जड़ी बूठी आएं जिने हम निकाल लाते थे और तिपद नेपाल गुटां के बाजरों में बेशते थे लेकिन तीन-चैर महिने से मारे ये सकारोबार चोपट हो गया है अब यती के डर से कोई उस तरफ नहीं जाता और आवत की तेराई में यती का हरतर पातंग फैल गया है एक दो गाउं भी वाप बसे थे जो अब विरान हो चले हैं अब यती नर बक्षी हो गया है वैक्सर अंदेरी रातों में दावा गोलता है और उसके साथ रीच बेडियों के गोल चलते हैं रात के समय मटका मुख़ दौर बंद कर दिया जाता है फिर भी मारे आठादी मारे जा चुके हैं क्या कभी किसी ने यह जाने की कोशिश की कि इस फार में यती का ठिकाना का हैं इस बारे में कोई कुछ पता नहीं लगाश का इसका मतलब मुझे उसके पर कट होने का इंजार करना होगा दो दिन बाद रात के समय चिया गरर यती आ गया साधान यती आ गया मत के फाठक पर जोरा आजमाईस कर रहा है मैं पार जा रहा हूं उससे दो दो आत करने नहीं से रात के समय उसके साथ कुंकर दरिंदों की फोज रहती है वे मेरा कुछ नहीं बिगाड सकते अंगारा मठकी च्यार दिवारी पर चड़ गया ये रिश्थो दिवार को कोदने पर लगे हैं और फाठर तोड़ने का बीड़ा येती ने खुद उठाया हुआ है ठेरो रुख जाओ अंगारा का निर्मानी जानूरों छे हुआ है वे सब जानूरों की बासे पोलना भी फुब जानता है पोन है जो हमारी बासे में बोला हमारे गोल का हुगा पोन है पे जो हमको रोकता है कैसा है किदर है मैं हूँ अंगारा अरे ये तो आदमी की जून में है हमारी बासे कैसे सीख गया सरकस में काम करता हुगा बेडियो फाड डालो इसे तोड डालो फाटक बालो तुम दिवार पर चड़ जाओ मैं कहता हूँ रुख जाओ नहीं कोई बालू दिवार पर चड़ेगा नहीं कोई फाटक तोड़ेगा पहले इसे चीट फाड़ कर खालो बहुत अकड़ता है बेड़ी और बालू अंगारा पर जफट पड़े अंगारा सिर्फ मुश्कराता खड़ा रह गया इसके जिसम पर नय तो हमारी नाकुन गड़ते हैं नय दांत गेंड़े जैसी खालका है गंद शेर की और आती की भी आती है लोम्री की भी बू आती है हम नर बक्षी है इसे नहीं खा सकते आका यहतो हमारी तरह जानूर है मैं तमारी नर बक्षी दांत तोड़ दालूँगा कै तुमने कभी अंगारा का नाम नी शुना अंगारा जानूर का देव तांगारा अंगारा तब ही आ पटाक भ ब। अच्छा तप शुबह उने वाली है चलो यहां से खिशको बागो हंगारा परफ में दब गया था जटायू तेज से वहां पूंचा और बरफ हटाने लगा चल दी कहां गये यह थी वैं बाग गया सामी तुमने उसे खतम क्यों निकर दिया है तो बड़ा दूस्ट निकला मैं उनको जल्दी सही राश्चे पर लिया हूँगा लेकिन क्या तुमने देखा कि वह गया कहां हाँ मैंने पूरे गोल सही तुसे गुफा में बुश्ते देखा है चलो मुझे उस जगया पर ले चलो जुआ गया मुझे लगता है गुफा द्वारा वे आरपार निकल जाती है जटाईल में एक जगया अंगारा को उतारा गुफा तो यही पर थी या तो कोई गुफा नी कई तुम से देखने में कोई भूलतो नी हुई गरूर की आखे तो दर्ती पर रेंग थी चीटी भी देख लेती है स्वामी वे गुफा यही पर थी मुझे चीतर याद है यह चीड का पुराना पेड़ उसकी पैचान है देखता हूँ अभी तो परक पर उनके आथ पैरोगर निसान भी होंगे और वेर है निसान और निसान यहीं खटम हो रहे हैं ताजूर की बात है यहां से उन्हें क्या जमीन खा गई या आश्मा निंगल गया खई इस जगह कोई तिरिसमी गुफा तो नहीं या कोई ऐसा गुफा दर्वाजा मगर ऐसी गुफा बलाई यह जानवर कैसे बना सकते ह जटायों हम यहीं कहीं चिप पर रात का इंजार करते हैं आस पास कोई उपल यूपल जगह देखो ठीगा ग्रेट सर वास एक छोटी कंद्रा में अंगरा ने डेरा जमा दिया रात के अंदरे में कोई और देख सके या ने देखे मेरी गिद की आंके तो दूर तक देखी सक पिए दूर आत केस में बडी रहसे में खामोसी है कहीं कोई परिंदा भी पर निमार रहा है तबी घुरड घुरड लखता कोई चटन दस रही है वह यह तो गुपत गुपा का रास्ता खुड रहा है चियाओं चलो कल में बोजनी मिला आज नर्मास लाना है नर्मास लाना ह यती ने गुपा का गुपत दरोजा बंद किया और जैसी वेपने दरिंदों के साथ चला गया कमाले ठीक साइज का तराशा गया पत्थर है जिसे यती अपनी ताकत से कोलता और बंद करता है अंगारा फिर महीं चिप गया अब आने दो उने शुबह उने से पहले एकी मिला सब चकर खाएंगे सब गुफा में गय और द्वार बंद हुआ उस द्वार पर मैं वेपनी ताकत आजमाता हूं अब इन बदमासों को देखता हूं गुफा के अंदर वो इस चोड़ी शुरंग में पूरी चोखडी फुराटे में लेकर सो रही है चलो सब उठो मैं तुमा कर दाओ यह अंगरा का हुकम है वे नहींघ Agoo का देराओ है फिरफल रात के अंदेरे में जाकता है उतने आज एक आदमी का को आत्या क jaar है थे अंगारा देवता तुनिया में ऐसा कौन जानो रहे जो आपका उकम नहीं मानता तो फिर सुनो सबके सब यती को खीशते हुए मठ में ले चलो जात उन्हें रात दावा बोला था जो आगया देवता अरे वो देखो अंगारा यती को खीशता ला रहा है यती गव मठ में लाया गया यह रात को जागे गा इसे चंजीरोंसे बांद हो अगर आपने शेम नहीं के हैं तो और मिलते हैं इसके अगले पार्ट को खीशता थी बcık्ड़क्चर उन्चूे कि अढ़ üzere दो दो कि अढ़ कर दो चोत सू